इस video में हम पढ़ रहे हैं कक्षा 9 संस्कृत विनोदिनी में तृतीय पाठः धीरा बाला, बहादुर बच्ची या फिर साहसी बालिका। आपने एक कहावत तो सुनी ही होगी, होनहार वीरवान के होत चीकने पात। यह लोकोक्ति महारानी लक्ष्मीबाई के लिए है। यहाँ पर उनके गुणों की, जैसे उनकी देशभक्ति, वीरता, साहस आदि के गुणों की चर्चा की गई है। जब वह बहुत छोटी थी तभी से सामान्य मनुष्यों के कष्टों के लिए बहुत संवेदनशील रहा करती थी और उन्हें दूर करने का पूरा कोशिश किया करती थी। यहाँ पर भी उन्होंने नदी की धारा में कूद करके मगरमच्छ से दो युवकों को बचाया था। इयम एका नगरी, इयम यानी यह, एका एक, दोनों के दोनों स्त्रीलिंग में है, नगरी यानी कि नगर का छोटा सा रूप, अर्थात यह एक नगरी है। अस्याः नगर्याः मध्ये काचित् नदी प्रवहति। अस्याः यानी इसके, नगर्याः नगरी के, अर्थात इस नगरी के, मध्य मध्य में या फिर बीच में, काचित कोई नदी प्रवहति प्रवाहित होती है या फिर बहती है, यानी इस नगरी के बीच में कोई नदी बहती है। इमाम नदीम उभयतः वृक्षलताभिः संकीर्णः कश्चन सुंदर प्रदेशः दृश्यते। इमाम यानी इसके, नदीम नदी के, अब जो है इन दोनों वर्ड्स का इकट्ठे अर्थ निकलेगा। इस नदी के उभयतः यानी दोनों तरफ, जहाँ पर भी ये उभयतः परितः सर्वतः आता है वहाँ पर हमेशा द्वितीय विभक्ति यूज होती है। वृक्ष लता भी यानी वृक्ष और लताओं से, संकीर्ण संकुचित किया गया यानी कि नदी के चारों तरफ जो प्रदेश है वह वृक्ष और लताओं से घिरा हुआ है। कश्चन कोई सुंदर प्रदेश बहुत सुंदर सा प्रदेश दृश्यते दिखाई देता है, अर्थात इस नदी के दोनों तरफ वृक्ष और लताओं से घिरा हुआ संकीर्ण किया हुआ कोई सुंदर सा प्रदेश दिखाई देता है। नद्याः अपर पार्श्वे प्रतिवर्षं काचित् मेला आयोजिता भवति। नद्याः यानी नदी के, अपर पार्श्वे यानी दूसरे तरफ, अपर होता है दूसरे, पार्श्वे पार्श्व में, दूसरे पास में अर्थात दूसरी तरफ में, प्रतिवर्षम प्रति होता है हर, वर्षम वर्ष, हर वर्ष, काचित कोई मेला आयोजिता आयोजित होना भवति होता है, अर्थात नदी के दूसरी ओर या फिर दूसरी तरफ हर एक वर्ष प्रतिवर्ष कोई मेला आयोजित होता है, मेला का आयोजन होता है।
तस्याम मेलायाम भागं गृहीतुं बहुभ्यः ग्रामेभ्यः जनाः नदीं तीर्त्वा आगच्छन्ति स्म। तस्याम यानी उसमें, मेलायाम मेला में, अब जो है इन दोनों का इकट्ठे अर्थ निकलेगा उस मेला में, भागम भाग, गृहीतुम ग्रहण करने के लिए या फिर लेने के लिए, बहुभ्यः यानी बहुतों से, ग्रामेभ्यः गांवों से। अब जो है इन दोनों का इकट्ठे अर्थ निकलेगा बहुत सारे गांवों से, जनाः लोग बहुवचन में हैं, नदीम नदी को, तीर्त्वा इसमें कत्वा प्रत्यय लगा है यानी तैर करके, आगच्छन्ति आते हैं, इसमा इसमा जिस भी लट लकार में लग जाता है तो वह भूतकाल का अर्थ देता है, अर्थात आते थे। अब जो है यहाँ से अर्थ बनेगा कि उस मेला में भाग लेने के लिए, भाग को ग्रहण करने के लिए बहुत सारे गांवों से लोग नदी को तैर करके आते थे। कदाचित पंचदश वर्षीया काचित बाला पित्रा सह मेलां प्रति प्रस्थिता आसीत्। कदाचित कभी या फिर एक बार, पंचदश वर्षीया यहाँ पर है पंच यानी पाँच, दस यानी दस, अर्थात दस और पाँच कितने होते हैं पंद्रह वर्षीया, पंद्रह साल की, काचित कोई, बाला यानी बालिका, पित्रा पिता से, सह यानी साथ। अब जो है इन दोनों का इकट्ठे अर्थ निकलेगा पिता के साथ, मेलाम मेला के, प्रति की ओर, मेला की ओर या फिर मेले में, प्रस्थिता प्रस्थान कर गई, आसीत मिस थी, अर्थात कदाचित कभी पंद्रह साल की कोई बाला या फिर एक बार पंद्रह साल की कोई बच्ची पिता के साथ मेले की ओर प्रस्थान कर गई यानी कि मेले में गई। सा चतुर्मति ही धैर्यशालिनी चा आसीत। सा यानी वह, यह है पंचदश वर्षीय बाला के लिए, चतुर्मति ही यानी कि बुद्धिमती, धैर्यशालिनी धैर्य को धारण करने वाली, च मिस और आसीत मिस थी, अर्थात वह बुद्धिमान, बुद्धिमती और धैर्य को धारण करने वाली थी। नौकया तयोः प्रयाणम आरब्धम। नौकया नौका से या फिर नाव के द्वारा, तयोः उन दोनों का, प्रयाणम चल देना या फिर यात्रा, आरब्धम शुरू हुआ, अर्थात नौका के द्वारा उन दोनों का चलना शुरू हुआ, उन्होंने नाव से अपनी यात्रा शुरू की। तस्याम नौकायाम अन्येपि बहवः जनाः आसन्। तस्याम यानी उसमें, नौकायाम नाव में यानी उस नाव में, अन्ये प्लस अपि यानी दूसरे भी, बहवः बहुत सारे, जनाः लोग बहुवचन में, आसन थे, अर्थात उस नाव में दूसरे भी बहुत सारे लोग थे।
यदा नौका नद्याः मध्य भागम आगता, यदा यानी जब, नौका नाव, नद्या नदी के, मध्य भागम बीच वाले हिस्से में, आगता आई यानी जब नाव नदी के बीच वाले हिस्से में, नदी के ठीक बीच में आई, तदा तस्याः नद्याः अपरस्मात् भागात् भीत्या त्वरितया च जले तरन्तौ आगच्छन्तौ कौचित् युवकौ दृष्टौ। यानी तदा तब, तस्याः उसके, नद्याः नदी के, अर्थात तब उस नदी के, अपरस्मात् यानी दूसरे से, भागात हिस्से से, अर्थात नदी के दूसरे हिस्से से, दूसरी छोर से, भीत्या यानी डर करके, त्वरितया जल्दबाजी से, चा मिस और अर्थात डर से और जल्दबाजी से, जले जल में, तरंतौ तैरते हुए, आगच्छन्तौ आते हुए या फिर तैर कर आते हुए, कौचित यानी कोई, युवकौ दो युवक, जैसे बालकः बालकौ होता है ना दो बालकों के लिए, उसी तरीके से युवकः युवकौ युवकः, तो युवकः यानी कि दो युवक दृष्टौ देखे गए। अर्थात तब उस नदी के दूसरे हिस्से से, दूसरे छोर से डर के कारण और जल्दबाजी से जल में तैर कर आते हुए कोई दो युवक दिखाई दिए। यहाँ पर फिर से देखिए, जब नाव नदी के बीच वाले हिस्से में एकदम बीच में आई, तब उस नदी के दूसरे छोर से डर के कारण और जल्दबाजी से जल में तैर करके आते हुए कोई दो युवक देखे गए। नद्याम कश्चन मकरः आसीत्। नद्याम यानी नदी में, कश्चन कोई, मकरः मगरमच्छ, आसीत था यानी नदी में कोई मगरमच्छ था। अस्याम नौकायाम स्थिता सर्वे आत्मनः विपदः शंकया नाविकम अवदन्। अस्याम यानी इसमें, नौकायाम नाव में, अर्थात इस नाव में, स्थिता स्थित होकर, सर्वे यानी सभी, आत्मनः अपने को, विपदः विपत्ति में, शंकया शंका के द्वारा यानी विपत्ति में होने की शंका से, नाविकम नाविक को यानी कि जो नाव चलाता है उसको, अवदन बोले, अर्थात इस नाव में स्थित सभी अपने को विपत्ति की शंका से यानी उन्हें लगा कि हम पर विपत्ति आने वाली है, इस शंका से नाविक को बोले, भो अरे कृपया नौकाम वेगेन अग्रे चालयतु इति। भो अरे कृपया प्लीज, नौकाम नाव को, वेगेन वेग के द्वारा या फिर तेजी से, अग्रे आगे, चालयतु चलाओ, इति इस प्रकार से, यानी अरे कृपया नाव को तेजी से आगे चलाओ और लास्ट में इति आया है। तो क्या होता ना, जब इन्वर्टेड कॉमाज के बाद इति आता है तो वहाँ पर इति का कोई भी अर्थ नहीं निकालता है, वह सिर्फ और सिर्फ इन्वर्टेड कॉमाज के अंदर वाक्य को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पर इसका हिंदी में भी है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं।
सर्वेषां मुखेषु भयस्य आतंकस्य च छाया दृश्यते स्म। सर्वेषां यानी सभी के, मुखेषु मुखों में अर्थात सभी के मुखों में, मुंह में, भयस्य भय का, डर का, आतंकस्य आतंक का, चा मिस और छाया दृश्यते दिखाई देती, स्म मिस थी, अर्थात सभी के मुखों में भय और आतंक की छाया दिखाई दे रही थी, वह डर रहे थे। अस्याः बालायाः मुखे अपि भीतिः आसीत्। अस्याः यानी इसके, बालायाः बालिका के, इस बालिका के, मुखे मुख में, अपि मिस भी यानी इस बालिका के मुख में भी, भीति ही डर आसीत था, इस बालिका के मुख में भी डर था। लेकिन तस्याः भीत्याः कारणं तु न स्वविषयक चिंता। तस्याः यानी उसके, भीत्याः डर का, उसके डर का, कारणम कारण, तु मिस तो, ना मिस नहीं, वन स्वविषयक चिंता, स्व मिस अपने विषयक बारे में चिंता, यानी उसके डर का कारण तो अपने बारे में चिंता नहीं थी, बल्कि वह अपितु बल्कि तयोः उन दोनों के रक्षणम यानी कि रक्षा कथम कैसे स्यात् हो, इत्येव इति प्लस एव इति ऐसा एव मिस ही, अर्थात बल्कि उन दोनों की रक्षा किस प्रकार से हो, कैसे ही हो, यह उसकी चिंता का विषय था। तयोः क्रन्दनं श्रुतवत्याः तस्याः मनः दयार्द्रम् अभवत्। तयोः यानी उन दोनों के, क्रंदनम अर्थात करुणापूर्वक रोने को, श्रुतवत्याः सुन करके, तस्याः उसका, मनः मन, दयार्द्रम अर्थात दया से परिपूर्ण, अभवत हो गया, अर्थात उन दोनों के करुणापूर्वक रुदन को सुनती हुई, सुन करके उसका मन दया से परिपूर्ण हो गया, दया से भर गया था। तो रक्षणीय एव इति संकल्प्य सा पितरम अपश्यत। तो यानी वे दोनों, रक्षणीय यह है रक्षणीय, अर्थात वे दोनों रक्षणीय हैं, रक्षा करने योग्य हैं, एव मिस ही, अर्थात वे दोनों रक्षणीय ही हैं, रक्षा करने योग्य ही हैं, अर्थात उन दोनों की अवश्य रक्षा की जानी चाहिए। इति यह संकल्प, संकल्प करके, निश्चय करके, सा उसने पितरम पिता को अपश्यत देखा, अर्थात वे दोनों रक्षणीय ही हैं, उन दोनों की अवश्य रक्षा की जानी चाहिए, यह संकल्प करके उसने पिता को देखा, पिता की ओर देखा।
ततः तेन निवारिता अपि सा जले कूर्दितवती एव। ततः फिर या फिर उसके बाद तेन उसके द्वारा निवारिता रोकी गई, अर्थात उसके बाद उसके द्वारा रोकी गई, उसके पिता के द्वारा रोकी गई। अपि मिस भी सा वह या फिर उसने जले जल में पानी में कूदितवती कूदन कर दिया ए मिसी, यानी उसके पश्चात उसके द्वारा मना की गई या फिर रोकी गई होने पर भी वह जल में कूद ही गई। मीनः इव तरन्ती सा तयोः हस्तौ दृढ़तया गृहीत्वा नौकां प्रति आनीतवती। मीनः यानी मछली, इव समान मछली के समान, तरंती तैरती हुई सा वह तयोः उन दोनों के हस्तौ हाथ को, उन दोनों के हाथ को दृढ़तया मजबूती से गृहीत्वा ग्रहण करके या फिर पकड़ करके नौकाम नौका के प्रति की ओर, नौका की ओर या फिर नाव में आनीतवती ले आई। अर्थात मछली के समान तैरती हुई वह उन दोनों के हाथों को मजबूती से पकड़ करके ग्रहण करके नौका में ले आई। इमाम घटनां दृष्ट्वा सर्वेपि आश्चर्येण स्तब्धा अभवन्। इमाम यानी इसको, घटना घटना को, अर्थात इस घटना को दृष्ट्वा देख करके, यहाँ पर कत्वा प्रत्यय लगा है जिसका अर्थ कर या फिर करके होता है। सर्वे सर्वे प्लस अपि अर्थात सभी, आश्चर्येण यानी आश्चर्य से, स्तब्धा स्तब्ध या फिर सन अभवत हो गए, अर्थात इस घटना को देख करके सभी आश्चर्यचकित या फिर आश्चर्य से स्तब्ध रह गए, सन रह गए। तस्याः पिता अपि ताम अभिनंदितवान्। तस्याः यानी उसके पिता, पिता ने, उसके पिता ने अपि मिस भी ताम उसको अभिनंदितवान अभिनंदन किया, स्वागत किया, अर्थात उसके पिता ने भी उसको अभिनंदन किया, उसका अभिनंदन किया, उसका स्वागत किया। तस्याः साहसं बहुधा अश्लाघत च। तस्याः यानी उसके साहसम साहस को, बहुधा बहुत ज़्यादा अधिक, अश्लाघत यानी सराहा, च मिस और, अर्थात और उसके साहस को बहुत ज़्यादा अधिक सराहा यानी सराहना की, प्रशंसा की, उसके तारीफ की, बहुत ज़्यादा प्रशंसा की। बाल्यावस्थायामेव एतादृशं साहसं प्रदर्शितवती सा एव भारतस्य स्वातन्त्र्यसंग्रामे महाकाली इव युद्ध्वा आङ्ग्लेयान् प्रकम्पितवती लक्ष्मीबाई।
बाल्यावस्थायाम प्लस एव यानी बाल्यावस्था में ही, एतादृशम यानी ऐसे, साहसम साहस को, प्रदर्शितवती यानी प्रदर्शन करने वाली या फिर दिखाने वाली, सा यानी वह, ए मिसी अर्थात वही, भारतस्य भारत के, स्वातंत्र्य संग्राम यानी स्वतंत्रता के युद्ध में, संग्राम में, महाकाली इव यानी महाकाली के समान, इव होता है समान या फिर तरह, युद्ध्वा युद्ध करके, आंग्लेयाना यानी अंग्रेजों को, प्रकंपितवती यानी कंपाने वाली लक्ष्मीबाई अर्थात बाल्यावस्था से ही यानी कि बचपन से ही ऐसे साहस को प्रदर्शित करने वाली या फिर दिखाने वाली वही भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महाकाली के समान युद्ध करके अंग्रेजों को कंपाने वाली रानी लक्ष्मीबाई थी। क्रांतिकारिणाम सर्वेषां मध्ये आत्यन्तं साहसवती। क्रांतिकारिणाम यानी कि क्रांतिकारियों के, सर्वेषां सभी के, इन दोनों का इकट्ठे बनेगा, सब क्रांतिकारियों के मध्य बीच में मध्य में, आत्यंतम सबसे ज्यादा, साहसवती साहस वाली हिम्मत वाली, सर्वेभ्यः यानी सभी से, अत्युत्तमा अति प्लस उत्तमा यानी सबसे ज्यादा उत्तम, सेना नेत्री महिला जो युद्ध करती है, चा मिस और राज्ञी यानी रानी लक्ष्मीबाई, इति मिस है यानी और सभी से सबसे ज़्यादा उत्तम सेनानी यानी कि लड़ने वाली रानी लक्ष्मीबाई है। तस्याः विषये वदति, तस्याः यानी उसके, विषये बारे में, वदति बोलता है, उसके बारे में बोलता है, तया उससे, सह साथ उसके साथ, युद्धम युद्ध को, कृतवस्तु करने वालों में, उसके साथ युद्ध करने वालों में, आंग्लेय सेना यानी अंग्रेजी सेना, मुख्येषु मुखियों में, अंग्रेजी सेना के मुखियाओं में, अन्यतमः सर्वश्रेष्ठ सररोज नामकः, सररोज नामक का ऑफिसर अर्थात उसके साथ युद्ध करने वालों में अंग्रेजी सेना के मुखियाओं में सर्वश्रेष्ठ सररोज नामक ऑफिसर उसके बारे में बोलता है क्या कि सभी क्रांतिकारियों के बीच में सबसे ज़्यादा हिम्मती साहस वाली और सभी से उत्तम सेनानी रानी लक्ष्मीबाई है। ऐसा उसके बारे में युद्ध करने वालों में अंग्रेजी सेना के मुखियाओं में सर्वश्रेष्ठ सररोज नामक ऑफिसर उसके बारे में बोलता है। रानी लक्ष्मीबाई के बारे में उनकी तारीफ करता है कि वह जो है अत्यंत ही साहस वाली सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ सेनानी थी, अति हिम्मत से वो लड़ी, वीरता से वो लड़ी।